एक तरफ हरियाणा के फतेहाबाद में नाईट कर्फ्यू चल रहा है, वहीं चोरों के हौसले इतने बुलंद हैं कि उन्हें ना तो पुलिस का कोई डर है और ना ही कर्फ्यू का कोई डर। नाईट कर्फ्यू के दौरान ही चोरों ने एक घर में सेंधमारी कर लाखों रुपए की नकदी और सोने के आभूषण चुरा लिए। यहां तक कि घर में रखी बच्चों की गुल्लक भी नहीं छोड़ी। चोरी की सूचना मिलने के बाद मकान मालिक ने पुलिस को सूचित किया। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। मकान मालिक रमेश लाली ने बताया कि वह परिवार के साथ कल शाम को अपने गांव गया हुआ था। सुबह जब वह यहां पहुंचा तो देखा कि उसके घर के सभी ताले टूटे और खुले हुए हैं। चोरी की आशंका से जब उसने घर के अंदर जाकर देखा तो उसके पैरों तले जमीन ही खिसक गई। घर में रखे करीब डेढ़ लाख की नकदी, 12-13 तोले के सोने के आभूषण, कुछ घरेलू सामान के साथ घर में रखी बच्चों की गुल्लक भी चोर उठा कर ले गए। उसने बताया कि चोरी की सूचना तुरंत पुलिस को दी। सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और पूरे मामले की जांच में जुट गई।
उस रात या साढ़े सात बजे बच्चे पहले चले गई, माता ढिली थी थोड़ी ही। लाली गांव में रहस है मेन तो अपनी, यहाँ छोटी सी रहस बना रखी रहने के लिए, बच्चों को ट्यूशन वगैरह देने के लिए और दुकानदारियों के काम है काफ़ी। इस विषय पे यहाँ छोटी सी रहस बना रखी थी, सारा सामान यहीं था और छोटे बेड वगैरह जो थे वो घर पे ही लाली में रहस भी हमारी। तो हम सुबह माता का पता लेने गए रात को, तो सुबह जब मैं ग्यारह बजे तकरीबन आया, सारे ताले टूटे मिले थे जी। और सारा अलमारी की मेन चाबियां भी पता नहीं कहाँ से चोरों ने उपलब्ध कराई, सारा तोड़ के सामान, सारा घर का सामान ले गए जी चोर। दुकानदारी के जो लैपटॉप वगैरह थे वो तो शुक्रिया की रात को बारिश हो रही थी थोड़ी बहुत है, मैं दुकान पे छोड़ आया था सारे लैपटॉप। लैपटॉप की बचत रह गई सारे लैपटॉप, बाकी सामान जांचबीन से पता चलेगा। मैडम का दस बारह तोले मान लो सोना था और एक बीसी पॉइंट हमारे पास यूबीआई का और पीएनबी का, तो इस वजह से कैश तो घर में होता ही है, लाख सवा लाख रुपया डेढ़ लाख रुपया तो घर पे रहता ही है।